Legal dictation 80 शब्द प्रति मिनट। dictation स्टार्ट। सर्वप्रथम विभाग द्वारा जारी कथित प्रतीक्षा आरक्षित सूची दिनांक नौ चार दो हज़ार तीन को नियम उन्नीस सौ छियानवे के नियम 277 ए के संदर्भ में चयन सूची नहीं कहा जा सकता है। दूसरा दिनांक नौ चार दो हज़ार तीन की सूची को प्रतीक्षा आरक्षित सूची भी नहीं कहा जा सकता है। विराम। यह केवल एक फेरबदल किया गया परिणाम या जो उन उम्मीदवारों को ध्यान में रखने के बाद जारी किया गया था जो दस्तावेज़ सत्यापन के बाद अनुपयुक्त पाए गए थे। तीसरे, प्रतीक्षा आरक्षित सूची केवल उन सीटों के बराबर जारी की जा सकती थी जो उम्मीदवारों के कारण खाली रह गई थी, जो पहली चयनित सूची के अनुसरण में शामिल नहीं हुए थे। विराम। अन्य सीटों के संबंध में जो दस्तावेज़ सत्यापन के बाद अयोग्य घोषित किए गए उम्मीदवारों के कारण खाली रह गए थे। फेरबदल बाद परिणाम एक आदेश था और प्रतीक्षा आरक्षित सूची के उम्मीदवारों को उक्त पदों के विरुद्ध समायोजित नहीं किया जा सकता था। और चौथा दिनांक नौ चार दो हज़ार तीन की सूची जारी करने में विभाग द्वारा अपनाई गई प्रक्रिया कानून के प्रावधानों के अनुरूप नहीं थी, क्योंकि विभाग को पहले उपयुक्त अभ्यर्थियों के दस्तावेजों का सत्यापन कर योग्य अभ्यर्थियों की चयन सूची को अंतिम रूप देना चाहिए था। विराम। इसके बाद प्रतीक्षा आरक्षित सूची जारी की जानी चाहिए थी। विराम। प्रतिवर्ती विभाग ने इसके विपरीत कार्य किया है और अवैध रूप से पहले तथाकथित सूची जारी की है और फिर दस्तावेजों का सत्यापन किया है। विराम। इस तरह की विपरीत प्रक्रिया के कारण जो उम्मीदवार दस्तावेज़ सत्यापन के बाद चयन के लिए उपयुक्त नहीं पाए गए, उन्हें चयन सूची में शामिल किया गया।
जबकि उन्हें चयनित नहीं माना जा सकता था विराम। उक्त उम्मीदवारों को अंतिम चयन सूची से बाहर करने के बाद में बाद की प्रतीक्षा आरक्षित सूची जारी की जा सकती थी विराम। पैरा चेंज। याचिकाकर्ताओं के अधिवक्ता श्री राजेश खन्ना ने कहा कि यह तथ्य कि विभाग ने गलत और विपरीत प्रक्रिया अपनाई रिकॉर्ड में रखे गए दस्तावेजों से भी स्पष्ट है विराम। उनमें से एक वर्ष 2001 का विज्ञापन था जिसे हालांकि बाद में वापस ले लिया गया था। दस्तावेजों के सत्यापन की प्रक्रिया पूरी होने के बाद अंतिम चयन सूची जारी करने की प्रक्रिया के लिए जारी किया गया विराम। पैरा चेंज। अन्य दस्तावेज जो इस तथ्य को और पुष्ट करते हैं ये हैं विशेष शिक्षा शिक्षकों की भर्ती के लिए जारी विज्ञापन तथा खिलाड़ियों के मामले में जिनमें राज्य सरकार द्वारा ही यह निर्देश दिया गया है कि चयन सूची अंतिम तक संचालित की जाए और कोई भी सीट खाली न रहे विराम। इसके विपरीत विद्वान अपर महाधिवक्ता मनोज जैन ने प्रतिवर्ती राज्य की ओर से पेश होते हुए प्रस्तुत किया कि वर्तमान रिट याचिकाएं पूरी तरह से गलत हैं क्योंकि वर्तमान याचिकाओं के माध्यम से वर्ष 2001 के विज्ञापन 2002 में पुनरीक्षित संशोधित द्वारा अधिसूचित चयन प्रक्रिया को वर्ष 2002 में चुनौती देने की मांग की गई है विराम। विद्वान अधिवक्ता ने प्रस्तुत किया कि वर्तमान भर्ती प्रक्रिया को विज्ञापन द्वारा बहुत अच्छी तरह से अधिसूचित किया गया था और याचिकाकर्ताओं ने केवल कथित विज्ञापन के संदर्भ में भर्ती प्रक्रिया में भाग लिया विराम। स्टॉप।